हेलो दोस्तों, Drishti IAS के न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो पिछले कुछ समय से हम लोग एक शब्द सुनने को हमें मिल रहा है, mass extinction यानी सामूहिक विलोपन। तो जलवायु परिवर्तन की बढ़ती घटनाओं के दौरान जितने भी सम्मेलन किए जा रहे हैं, उन सभी सम्मेलनों के बाद अब जब ये शब्द हमें सुनने को मिल रहा है कि एक अब ऐसे दौर में हम पहुंच गए हैं जहां पर छठवां सामूहिक विलोपन शुरू हो गया है, यानी छठा सामूहिक यानी mass extinction शुरू हो गया है। सवाल बन सकते हैं परीक्षाओं में कि mass extinction आखिर क्या होता है, यानी सामूहिक विलोपन क्या होता है। आज इस टॉपिक में हम कवर करेंगे। टॉपिक है छठा सामूहिक विलोपन, क्या खत्म हो जाएंगी पृथ्वी की सभी प्रजातियां। तो जैसा कि टाइटल से स्पष्ट हो रहा है कि ये जो संबंध है इस टॉपिक का पृथ्वी की जैव विविधता और प्रजातियों से है। तो छठा mass extinction जब हम के बात कर रहे हैं, इसका मतलब है कि इसके पहले भी पांच बार ऐसी कोई प्रक्रिया हो चुकी होगी। ठीक, इस पर बात करेंगे। जो डायमेंशन है उसमें अभी हम न्यूज को देखेंगे। mass extinction यानी सामूहिक विलोपन जिसकी बात कर रहे हैं वो आखिर है क्या, उसको जानेंगे। इसके पहले अब तक जैसे कि छठे की हम बात कर रहे हैं तो पांच बार कब कब हुआ है, क्या परिणाम रहे, क्या कारण रहे, उनको जानेंगे। छठे सामूहिक विलोपन जिसकी इस बार बात बहुत ज्यादा की जा रही है वो क्या है, ऐसे में हम क्या कर सकते हैं, और एक सवाल प्रीलिम्स और मेंस दोनों पर ही आप लिखने का अभ्यास करेंगे और टिक करने का अभ्यास करेंगे। यह विषय जीएस पेपर एक और तीन दोनों से जुड़ता है, खासकर दो से भी जोड़ेंगे, लेकिन दो से तब जुड़ेगा जब हम इसके संबंध में कोई नीति लेकर के आएंगे। अभी बात कर रहे हैं इम्पैक्ट की और एक प्रभाव की। तो भूगोल के अंतर्गत, बायोडाइवर्सिटी के अंतर्गत और एनवायरनमेंट के अंतर्गत इसको हम शामिल कर सकते हैं। अभी न्यूज क्या आई थी? न्यूज आई थी sixth mass extinction underway courtesy humans, जिसका कारण ह्यूमंस को यानी कि मनुष्यों को माना गया है। क्या हुई है घटनाएं? तो पिछले कुछ समय से ऐसा देखने को मिल रहा है कि कई सारी प्रजातियां पृथ्वी के अंतर्गत जो मौजूद थी उनके विलुप्त होने की दर बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ गई है और इसका कारण एक तरह से मनुष्यों को माना गया है। तो जो विलुप्त होने की घटना है या फिर हम सामूहिक विलोपन की बात कर रहे हैं, या फिर है क्या, इसको समझते हैं। तो सामूहिक विलोपन का अर्थ है समूह से समूह के रूप में विलुप्त हो जाना, कई सारे समूहों का विलुप्त हो जाना। लेकिन इसमें एक और शब्द छुपा हुआ है, वो है विलुप्त हो जाना आखिर किसे कहते हैं या फिर विलुप्त होने की घटना क्या है। देखिए, विलुप्त होने की घटना पृथ्वी पर होने वाली कोई बहुत असामान्य घटना नहीं कही जाएगी। पिछले काफ़ी समय से जीवन का क्रम जब से चलता चला आ रहा है तब से कोई ना कोई प्रजाति लगातार विलुप्त होती रहती है। और इसका क्रम अगर हम बीते सालों में देखें तो लगातार कोई ना कोई प्रजाति का विलोपन हमें देखने को मिला है। ठीक, अभी अगर एक सामान्य विलुप्ति की दर पृथ्वी के अंतर्गत देखी जाए तो प्रति सौ वर्षों में प्रति दस हजार प्रजातियों में से एक प्रजाति विलुप्त होती है। ये एक सामान्य दर है, इसको कहते हैं बैकग्राउंड रेट ऑफ extinction. ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी की शुरुआत से लेकर आज तक जितनी भी जीव जंतु मौजूद रहे होंगे उसमें से अब तक जितने विलुप्त हुए हैं लगभग अट्ठानवे परसेंट आज तक निकाल करके देखें तो विलुप्त हो चुके हैं। लेकिन अभी भी बहुत बड़ी संख्या में प्रजातियां मौजूद हैं, यानी विलोपन का दर यानी विलुप्ति की दर अभी भी लगातार बनी हुई है, यानी विलोपन अभी भी हो रहा है। लेकिन एक और बात यहाँ पर समझने वाली ये भी है कि जो विलुप्ति है, जब कोई प्रजाति विलुप्त होती है, मान लीजिए ये हट गई पर्यावरण से, तो इसकी जगह कोई नई प्रजाति आ जाती है। यानी विलोपन की घटना अपने आप में क्रमिक विकास भी हम कह सकते हैं प्रजातियों के अंतर्गत। मान लीजिए कोई प्रजाति रही होगी, जब वह वहां से हटेगी तो उस जैव श्रृंखला के अंतर्गत कोई दूसरी प्रजाति उसका स्थान ले लेगी। तो ये हुई विलुप्ति की घटना। अब सवाल आता है कि सामूहिक विलुप्ति क्या है या सामूहिक विलोपन क्या है। देखिए, जब एक बहुत बड़े पैमाने पर जो विलुप्ति है, कोई प्रजाति की विलुप्ति इस पैमाने पर होने लगे कि उसको प्रतिस्थापित करने वाली प्रजातियां या फिर उसको प्रतिस्थापन की दर बहुत उसकी तुलना में धीमी आंकी जाए, यानी कि विलोपन इतनी तेजी से होने लगे, इतने बड़े पैमाने पर होने लगे कि प्राकृतिक रूप से उसका पुनर्भरण संभव ना हो एक निश्चित अवधि के दौरान, यानी प्रतिस्थापन की तुलना में जो विलुप्ति है वो बहुत बड़े पैमाने पर होने लगे। इसे अगर हम जियोलॉजिकल टाइम के हिसाब से देखें या फिर भूवैज्ञानिक समय के हिसाब से देखें तो ऐसा माना जाता है कि दो दशमलव आठ मिलियन वर्षों में या दो दशमलव आठ मिलियन वर्षों से कम समय में अगर पचहत्तर प्रतिशत प्रजातियां विलुप्त हो जाती हैं तो हम कहेंगे कि एक mass extinction शुरू हो गया है या बहुत सामूहिक विलोपन शुरू हो गया है। अब इस बार हम बात कर रहे हैं छठे mass extinction की, तो छठा सामूहिक विलोपन क्या शुरू हो गया है? ये एक बड़ा सवाल इस समय जो जीव विज्ञानी हैं, जंतु विज्ञानी हैं या फिर जो पर्यावरण का अध्ययन कर रहे हैं उनके सामने आ गया है, तो हम इस पर बात करेंगे। अब इसके पहले एक बात आती है कि इसके पहले कौन-कौन से mass extinction हुए हैं। तो पृथ्वी की शुरुआत लगभग साढ़े चार बिलियन वर्ष पहले, तो उसके बाद जब पृथ्वी की शुरुआत हुई तो उस जियो टाइमलाइन में हमें जब देखने को मिलेगा तो हम देखते हैं कि लगभग चार सौ पचास मिलियन साल पहले एक ऑर्डोविशियन और सिलूरियन एक्सटिंक्शन हुआ था, यानी एक समय काल है जिसको अलग-अलग खंडों में बांटा है। अभी हम टाइमलाइन को देखेंगे, इसके बाद पहले इनके नाम एक बार समझ लें। ठीक।
तो पहला जो mass extinction हुआ था वो हुआ था ऑर्डोविशियन सिलुरियन समयकाल के दौरान में, और इस समय लगभग पचासी फीसद जो प्रजातियां थीं वो विलुप्त हो गई थी। तो बहुत बड़ा एक समयकाल देखने को मिलता है, बहुत पहले समय में बहुत बड़ा एक्सटिंक्शन। उसके बाद अगला होता है डेवोनियन की आगे वाली दशाओं में, यानी कि लेट डेवोनियन काल के समय में एक्सटिंक्शन दिखता है। लगभग पचहत्तर फीसद जो प्रजातियां थी वे विलुप्त हो गई थी, तीन सौ पचहत्तर मिलियन साल पहले की बात है। उसके बाद आता है पर्मियन ट्रायसिक एक्सटिंक्शन, जो कि लगभग दो सौ बावन मिलियन साल पहले हुआ था, और इस दौरान पचानवे प्रतिशत जो प्रजातियां थी वे विलुप्त हो गई थी, और इसको कहते हैं ग्रेट डाइंग। यानी कि ऐसा माना वैज्ञानिकों ने कि कोई बड़ी उल्का पृथ्वी से आकर टकराई होगी और उस उल्का के जो टुकड़े थे वे आसमान में सारे तरफ छा गए होंगे, जिसकी वजह से सूर्य का प्रकाश अवरुद्ध हुआ और अम्लीय वर्षा के चलते जो प्रजातियां थीं वे सभी वहां पर खत्म हो गई, नष्ट हो गई। तो एक सवाल अगर यहाँ पर ये बन जाए कि ग्रेट डाइंग कौन सा समयकाल कहलाता है जब सबसे बड़ी मात्रा में, सबसे बड़ी संख्या में प्रजातियां एक्सटिंक्ट हुई, तो वो था पर्मियन ट्रायसिक एक्सटिंक्शन। ठीक, उसके बाद आता है ट्रायसिक जुरासिक एक्सटिंक्शन, जब डायनासोर्स की समाप्ति होती है दो सौ एक मिलियन साल पहले, अस्सी परसेंट इस दौरान जो प्रजातियां थी वे नष्ट हो जाती हैं। और उसके बाद आता है क्रिटेशियस पेलियोजीन एक्सटिंक्शन, जब लगभग अठहत्तर परसेंट प्रजातियां नष्ट होती हैं और छियासठ मिलियन साल पहले की ये घटना है। तो ये पूरा एक क्रम है जिसमें पांच हमने mass extinction देखे। अब बात की जा रही है छठे मास, mass extinction की, लेकिन जो जियोलॉजिकल टाइम है एक बार उसको हम समझ लें। तो जियोलॉजिकल टाइम यहाँ पर दिया हुआ है, इसका क्रम कई बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले आता है इयॉन, उसके बाद उससे छोटा होता है एरा, उसके बाद होता है पीरियड, और फिर उसके बाद होता है एपोक। ये पेपरों में पूछ लिया जाता है। अभी जो इयॉन चल रहा है वो है फेनरोजोइक। फेनरोजोइक इयॉन के अंतर्गत जो एरा चल रहा है वो चल रहा है सीनोजोइक, पीरियड चल रहा है क्वाटरनरी और एपोक चल रहा है होलोसीन। अभी ये भी माना जाने लगा है कि एंथ्रोपोसीन इस वक्त शुरू हो चुका है, खासकर एक ऐसे समय में जब मनुष्यों के द्वारा किए गए कार्यों की वजह से जलवायु परिवर्तन में बहुत तेज वृद्धि हुई है। अभी हम इस पर बात कर लेंगे। तो एंथ्रोपोसीन अभी हालांकि आधिकारिक रूप से उसको किसी टाइमलाइन में शामिल नहीं किया गया है, लेकिन वैज्ञानिकों के बीच इस शब्द की चर्चा चलने लगी है।
ठीक, ये एक कालक्रम है जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए अब आगे चल के बात करें कि कारण क्या रहे अब तक जो भी mass extinction हुए हैं। जब हम इनके कारणों को देखेंगे तो फिर छठे वाले से उसको मैच करा के समझेंगे कि अब कितना अलग है उससे और क्यों ऐसा हो रहा है। तो पहले जो कारण नोटिस किए गए थे उसमें यही था कि अत्यधिक तापमान कभी बहुत ज़्यादा बढ़ गया या फिर समुद्र के जल स्तर में वृद्धि हो गई या गिरावट आ गई, बहुत ज़्यादा कूलिंग यानी कि हिमयुग जिसे हम कह सकते हैं वो शुरू हो गया, बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की मात्रा में गिरावट आ गई, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में गिरावट आ गई या वृद्धि हो गई। एक विशाल ज्वालामुखी का फटना भी कई बार ऐसी वैज्ञानिकों के बीच में ऐसी राय बनी है कि शायद एक विशाल ज्वालामुखी फटा होगा। भूगर्भीय गतिविधियां बहुत बड़े पैमाने पर हुई होंगी या फिर पृथ्वी से टकराने वाला कोई एस्टेरॉइड। इन सभी कारणों को अलग अलग समय में वैज्ञानिकों ने ऐसा माना है कि किसी किसी समय में कोई ना कोई कारण रहे होंगे। हालांकि बहुत ज़्यादा स्पष्ट मत नहीं है क्योंकि बहुत समय पहले की जो घटनाएं हैं उनका अवलोकन किया गया है। प्रीलिम्स में क्या पूछा जा सकता है, इससे अगर हम सवाल बनाकर देखें तो एक सवाल लेते हैं। यहाँ पर सवाल है, सामूहिक विलोपन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट क्या है? सामान्यतः प्रति सौ वर्षों में प्रति दस हजार प्रजातियों पर एक प्रजाति का विलुप्त होना सामूहिक विलोपन कहलाता है। दूसरा स्टेटमेंट है, ट्राइसिक जुरासिक विलोपन को ग्रेट डाइंग कहा जाता है। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो, या फिर दोनों ही गलत भी हो सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जल्दी से इसका जवाब दीजिए। तो आगे हम बात करते हैं अब छठे सामूहिक विलोपन के बारे में कि हमें कैसे पता चल रहा है कि क्या छठा सामूहिक विलोपन शुरू हुआ है या नहीं। तो देखिए, इसके पीछे कई सारी रिपोर्ट्स को हमने सामने रखा है, कई सारे ऐसे जो जलवायु परिवर्तन के आंकड़े हमारे सामने आए हैं प्रजातियों को लेकर के, उससे हमें कुछ जानकारियां मिलती हैं। जैसे वर्ष 1900 के बाद से हमने ये देखा कि जो जीव जंतु मौजूद हैं उनकी प्रजातियों में जितना एक अनुमान लगाया गया था कि इतनी गिरावट होनी चाहिए, वह गिरावट उसकी तुलना में कहीं ज़्यादा है। यहाँ पर एक्सपेक्टेड और ऑब्जर्व्ड दो पैमाने दिए गए हैं। जैसे मैमल्स की तुलना मैमल्स की तुलना अगर हम करें तो एक्सपेक्टेड आंकड़ा था एक दशमलव दो छह परसेंट का, लेकिन इसमें गिरावट आई पैंतीस फीसद की। पक्षियां यानी बर्ड्स में देखें तो दो दशमलव तीन आठ का आंकड़ा अनुमान किया गया था, यानी सामान्य प्रक्रिया जो हमने बात की कि इतने समय में इतनी गिरावट आती है, तो इसमें गिरावट कहीं ज़्यादा ज़्यादा थी, सत्तावन परसेंट। रेप्टाइल्स में कितनी थी, सरीसृपों में एक दशमलव शून्य एक फीसद की हमने गणना की थी, अनुमान लगाया था, लेकिन गिरावट थी आठ की। उभयचरों में भी इसी तरह एक दशमलव चार छः की अनुमान लगाया गया था, लेकिन गिरावट थी बत्तीस की।
मछलियों की प्रजातियों में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, दो दशमलव आठ चार का अनुमान था और ये छियासठ तक आंकड़ा पहुंच गया। तो वैज्ञानिकों के बीच में ऐसा विमर्श शुरू हुआ कि जब ये गिरावट इससे कहीं ज़्यादा है, मतलब जितना अनुमान है उससे बहुत ज़्यादा है, तो कहीं कहीं ऐसा तो नहीं कि अब हम एक छठे mass extinction यानी सामूहिक विलोपन के युग में प्रवेश कर चुके हों। इसके अलावा जो ड्रैगन फ्लाइज है उनकी भी संख्याओं में बहुत तेज़ी से गिरावट होती जा रही है। चिड़िया के कई सारी जो चिड़िया हमें अक्सर देखने को मिलती थी, पक्षी देखने को मिलते थे, उनकी संख्या में गिरावट आ रही है। जीव जंतु बहुत सारे कम होते जा रहे हैं। यानी आईयूसीएन की रेड लिस्ट को देखें तो हमें पता चलता है कि अब उसमें एक लाख बयालीस हज़ार से कहीं अधिक प्रजातियां शामिल कर दी गई हैं, जिसमें से कि लगभग चालीस हज़ार से अधिक पर विलुप्ति का खतरा मंडरा रहा है। कई सारी रिपोर्ट्स का अगर हम नाम लेना चाहें तो एक रिपोर्ट है the global assessment report on biodiversity and ecosystem services, जिसके मुताबिक लगभग चालीस फीसद उभयचर प्रजातियों के विलुप्त होने का खतरा है। और ये वर्ल्ड वाइड अलग अलग महाद्वीपों के आधार पर भी इसमें रिपोर्ट निकाली गई है, जिसमें एशिया में मौजूद जो जीव जंतु हैं उन पर काफ़ी ज़्यादा बड़ी संख्या में खतरा यहाँ पर बना हुआ है। तो उन्नीस सौ के बाद से देशी प्रजातियों की संख्या में बीस फीसद की गिरावट आई है और लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट में भी कई सारी जानकारियां इस तरह की दी गई हैं। भारत की भी अगर हम चर्चा करें तो भारत की क्या स्थिति है? भारत ने पिछले पांच दशकों में बारह फीसद जंगली स्तनधारियों, उन्नीस फीसद उभयचरों और तीन फीसद पक्षियों को खो दिया है पिछले पचास सालों के अंतर्गत। तो भारत में भी इसका प्रभाव बहुत तेजी से देखने को मिल रहा है। कुछ कारणों की बात करें, क्या कारण रहे हैं प्रभावों के बाद, तो जैसे पहला तो यह है कि भूमि और समुद्र के उपयोग में परिवर्तन किया जाना, बहुत तेजी से जो जीव जंतु हैं उनके आवास को नष्ट किया जाना और उसमें एक तरह से गिरावट आना, उसका क्षरण होना एक बड़ा कारण है प्रजातियों की संख्या कम होने का। इसके अलावा प्रजातियों का अत्यधिक शोषण किया जा रहा है। मनुष्यों के द्वारा लाई गई जो प्रजातियां हैं एक जगह से दूसरी जगह पर उनको बसा देना, यानी कि जिसे हम आक्रामक प्रजातियां कहते हैं, जो उस स्थान विशेष से ना होकर के किसी और स्थान से ला करके वहां लगाई जाती हैं, तो वो ऐसी प्रजातियां जो आक्रामक हैं वो देशज प्रजातियों को नष्ट कर रही हैं, बीमारियां भी लेकर के आती हैं, वो एक अलग कारण है। इसके अलावा मानवजनित प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन बहुत बड़ा कारण है। मनुष्यों की वजह से, यानी ऐसा कहा गया है कि जो भी परिवर्तन जो एक धीरे धीरे क्रमिक प्रकृति के अंतर्गत होने थे वो इतना तेज हो गए हैं कि जो प्रतिस्थापन की दर है वो कहीं बहुत ज़्यादा पीछे छूट चुकी है। यानी प्रकृति के जरिए जो नए जीव को पुराने जीव का स्थान लेना था वो इतनी तेजी से विलुप्त हो रहे हैं कि नए जीवों के वहां पर मौजूद हो पाने का या उपलब्ध हो पाने का प्रकृति का जो क्रम है वो टूटता जा रहा है। इसके अलावा हम देख ही रहे हैं कि बाढ़, सूखा और जंगल की आग, जो कि जलवायु परिवर्तन का ही प्रभाव है, बहुत तेजी से बढ़ रही है। प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव बढ़ता जा रहा है। कैसे? कृषि की वजह से हमने कई सारी भूमियों को साफ किया है, जंगलों की कटाई की है, जिसका प्रभाव मिट्टी पर, जल पर, वायु पर, सभी स्थानों पर देख रहा, देखने को मिल रहा है। कृषि बड़ा कारण है वायु प्रदूषण का, जल प्रदूषण का। इसके अलावा भू उपयोग में परिवर्तन और मिट्टी का क्षरण, वनों की कटाई, प्रदूषण और भी बहुत सारी चीजें जैसा कि आप सब जानते हैं। ठीक, ये जो कारण है अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है ये समझने के लिए कि अब हम छठे mass extinction की तरफ बढ़ रहे हैं। समाधान क्या हो सकता है? तो सबसे पहला समाधान है प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग के तरीकों में बदलाव, यानी हम बात कर सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंतर्गत जो भी गोल बताए गए हैं उन सभी गोलों को हमें बहुत तेजी से अपनाना होगा, यानी सतत विकास इसका एक बड़ा समाधान हो सकता है। भूमि का उपयोग इस तरह से करना चाहिए कि हम उसको आने वाले समय में क्षरित होने से बचा सकें। वनों के कटाव पर रोक लगानी होगी, हमें ऐसी तकनीकों को अपनाना होगा जिससे कृषि के इम्पैक्ट, जो कृषि के नकारात्मक प्रभाव दोनों ही क्षेत्रों में मिलते हैं, तीसरा जल प्रबंधन में भी देख सकते हैं, उसको हम कैसे ठीक कर सकें। क्योंकि मनुष्यों के लिए जो बढ़ती आबादी का सबसे बड़ी जो जरूरत है वो है भोजन। भोजन के अलावा जमीन, लेकिन जमीन से ज्यादा महत्वपूर्ण है भोजन, तो उसके लिए हम निर्भर हैं कृषि पर। तो कृषि के जरिए जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जाएगी वैसे वैसे भूमि का हमें उपयोग और ज्यादा करना होगा, जंगलों की और ज्यादा कटाई करनी होगी। तो कई सारी तकनीकें हैं, जैसे अभी हमने इसके पहले एक सेशन में बात की थी बायो तकनीक का या फिर जीन एडिटिंग तकनीक का कृषि के क्षेत्र में। हालांकि इसको स्पष्ट रूप से हम नहीं कह सकते कि वो तकनीक कितनी कारगर है, लेकिन तकनीक की तरफ जाना होगा। जैसे कि सिंचाई की व्यवस्था को और हम उन्नत कर सकते हैं, ड्रिपिंग सिंचाई ले सकते हैं या फिर और भी का और भी तरीके से हम इसमें बदलाव कर सकते हैं। कुछ उदाहरण जरूर देने होंगे ताकि उत्तर और बेहतर तरीके से लिख सकें। इसके अलावा जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को कम करना, जैसे जीवाश्म ईंधन का जलाना, कार्बन उत्सर्जन, तो बहुत सारे समझौते हमने किए हैं जिनके प्रति हम प्रतिबद्ध हैं। कॉप 26 की बैठक में भी हमें ये चीज़ें सुनने को मिली, देखने को मिली। इसके अलावा पेरिस का जो जलवायु समझौता है वो भी इसी से संबंधित है। तो रिन्यूएबल एनर्जी एक जो बड़ा उपयोगी उपकरण हो सकता है, यानी कि सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए, सतत ऊर्जा लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज को अपनाया जा सकता है। इसके अलावा और भी हम जो वाटर मैनेजमेंट स्किल्स हैं उनको हमें अपनाना चाहिए। अन्य सभी तकनीकें जैसे कि भूमि का क्षरण हो रहा है, आईपीसीसी की रिपोर्ट से पता चलता है, इन सभी क्षरण से संबंधित जो उपाय हैं उनको अपना करके ही हम इस तरह की चुनौती से निपट सकते हैं। ठीक, सवाल क्या पूछा जा सकता है मेंस के स्तर पर, उसको देखें। सवाल इसमें दो तरह के लिए है। पहला जो प्रश्न है ये 2021 का प्रश्न है, पेपर वन का।
इसमें पूछा गया था पहले सवाल के तहत कि आर्कटिक की बर्फ और अंटार्कटिक के ग्लेशियरों का पिघलना किस तरह अलग अलग ढंग से पृथ्वी पर मौसम के स्वरूप और मनुष्य की गतिविधियों पर प्रभाव डालते हैं, स्पष्ट कीजिए। आप चाहें तो इसको भी लिखने का अभ्यास कर सकते हैं, या फिर ये जलवायु परिवर्तन का एक टॉपिक हो गया, या फिर आज के टॉपिक से रिलेटेड प्रश्न देखें तो ऐसा प्रश्न एक लिख सकते हैं। छठा सामूहिक विलोपन क्या है, वे कौन से कारण हैं जो सामूहिक विलोपन की घटना को बढ़ावा देते हैं, विश्लेषण कीजिए। तो आज के टॉपिक में हमने कई सारी चीजों को एक दूसरे के साथ कोरिलेट करके पढ़ा है और इसके सारे रीजंस इसकी भी एक वजह हो सकते हैं, निकल करके आएंगे, यानी कि वे सभी रीजन जो जलवायु परिवर्तन से जुड़े हैं वे कारण होंगे इस तरह की घटनाओं का भी। तो सभी चीजें आपस में इंटरलिंक्ड हैं, तो इस हिसाब से आपको इसको समझना है और उत्तर लिखने का अभ्यास करना है। तो आज के सेशन को यहीं समाप्त करते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ और उनके एनालिसिस के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए, शुक्रिया।